हेलो गाइस, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। और गाइस आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग करने वाले हैं redmi note 10s के अंदर miui 13.0.2.0 update आने के बाद free fire max का रिव्यू। जी हाँ गाइस, मैंने आप लोगों के साथ एक पोल क्रिएट किया था जिसके अंदर गाइस बहुत सारे लोगों की डिमांड है कि free fire का भी रिव्यू लेकर आइए। तो गाइस आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग free fire max का रिव्यू करेंगे, जो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे पास फ्री डाउनलोड की हुई है। और गाइस हमें हम आज इसका वो रिव्यू करने वाले हैं। तो गाइस आपको बताऊंगा कि इस अपडेट के बाद free fire कैसा चल रहा है redmi note 10s के अंदर। और गाइस बढ़िया चल रहा है तो आप लोग इसको जरूर चेक कीजिए इस वीडियो को। तो गाइस हम लोग इसके अंदर पूरा आपको रिव्यू देने वाले हैं। तो गाइस आज आप वैसे देख सकते हैं टेम्परेचर थोड़ा कम है, यानी मौसम ठीक ठाक है, तब ऐसा लग रहा है कि ये हीट नहीं होगा ज़्यादा। लेकिन गाइस देखते हैं कि आगे हीट होता है या फिर नहीं free fire max के अंदर। तो गाइस वीडियो को एंड तक देखते रहिए और टेलीग्राम चैनल को अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन दे रखा है, जाकर ज्वाइन कर लीजिए। आपको दोस्तों वहाँ पर जैसे कोई नई जानकारी आती है तो वहाँ पर आपको मिल जाती है। तो गाइस जल्दी जाकर ज्वाइन कीजिए। अभी गाइस मैं इसको करता हूँ ऑन और गाइस फिर आपको मैं चेक करवाता हूँ। तो गाइस देख सकते हैं मैंने free fire को ऑन कर लिया है। अब मैं इसको स्टार्ट करता हूँ गाइस, फिर हम लोग इसका फुल रिव्यू करेंगे कि इसके अंदर गाइस कैसा चल रहा है हमारा मोबाइल। तो गाइस यहाँ पर कोई और देखेंगे कि क्या ये हीट होता है, lag वगैरह है या फिर नहीं। तो गाइस वीडियो को एंड तक देखते रहिए और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया जरूर कर लें सब्सक्राइब, आपको ऐसे ही नए वीडियो देखने को मिलते रहेंगे। तो गाइस देखिए हमारा जो गेम है वो स्टार्ट हो चुका, आगे आप देखते रहिए। सो गाइस आप देख सकते हैं हमारा जो मैच है वो स्टार्ट हो चुका है और गाइस आगे हम लोग देखते हैं कि इसके अंदर किस तरह का हमें परफॉर्मेंस देता है। तो गाइस यदि अच्छी परफॉर्म दी तो मैं आपको जरूर से रिकमेंड करूंगा अपडेट करना, और गाइस यदि बुरी तो आप गाइस बिल्कुल अपडेट मत करना। आगे वीडियो को आप देखते रहिए। तो गाइस free fire के अंदर अभी बिल्कुल भी lag वगैरह और गाइस हीटिंग वगैरह में बिल्कुल नोटिस नहीं हो रहा है। गाइस इसके अंदर बीप साउंड वगैरह भी नहीं है। लेकिन गाइस आगे देखते हैं कि क्या कुछ होता है। लेकिन गाइस आज जो मौसम वो थोड़ा सा चेंज है गाइस, ऐसा हो सकता है मौसम की वजह से भी फ़ोन ज़्यादा हीट ना हो। तो गाइस आगे की आपको रिपोर्ट देते रहेंगे, वीडियो को एंड तक देखते रहिए। और गाइस आपको अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो गाइस जरूर चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको ऐसी नई अपडेट्स हमारे चैनल पर देखने को मिलती रहेगी। चलिए गाइस आगे भी हम लोग इसको चेक करते रहेंगे, पूरा यहाँ पर गेम खेलेंगे और गाइस उसके बाद आपको फुल रिव्यू देंगे। तो गाइस तो गाइस बिल्कुल भी इसके अंदर lag प्रॉब्लम अभी तक नोटिस नहीं हो रही है और गाइस नहीं फ़ोन हीट हो रहा है। तो गाइस आप free fire के अंदर देख सकते हैं बिल्कुल भी दोस्तों lag नहीं है, नहीं हीट हो रहा फ़ोन। और गाइस अच्छी खासी यहाँ पर गेमिंग है वो चल रही है। और गाइस यहाँ पर देख सकते हैं, और गाइस मैंने ये free fire को पहली बार यहाँ पर दोस्तों टेस्ट किया है, पहली बार आज तक दोस्तों मैंने कभी इसको ओपन भी नहीं करके देखा था। तो गाइस इसलिए पूरा मुझे खेलना तो नहीं आता, लेकिन फिर भी मैं कोशिश कर रहा हूँ। तो गाइस वीडियो को आप देख रहे हैं तो इसके लिए thank you. और गाइस वीडियो को एंड तक देखिए, वीडियो को लाइक जरूर करना। और गाइस आपको रिव्यू कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताना दोस्तों, वीडियो को एंड तक देखते रहिए। सो गाइज कुछ इस तरह का हमारा एक्सपीरियंस जो कि दोस्तों मैं अब आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। दोस्तों free fire के अंदर बिल्कुल भी lag नहीं है, बिल्कुल भी गाइज फ़ोन हीट नहीं होता और गाइज बिल्कुल भी इसके अंदर है वो आपको बीप साउंड देखने को नहीं मिलेगा दोस्तों। इस प्रकार दोस्तों हमारा ये पहला एक्सपीरियंस रहा। अभी गाइज ये आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं, जो लोग free fire खेलते हैं वो गाइज इस अपडेट को इंस्टॉल कर सकते हैं, इसके अंदर बिल्कुल भी lag वगैरह नहीं है। और गाइज हीटिंग इशू की बात करें तो आप आज गाइज बिल्कुल भी हीटिंग इशू नोटिस नहीं हुआ, देख सकते हैं जितना तापमान मैंने आपको पहले बताया था उतना ही गाइज अभी तक बना हुआ है। तो गाइज बिल्कुल भी इसके अंदर हीट वगैरह मुझे नहीं नोटिस हुआ। और गाइज यहाँ पर जैसे ही free fire को लेकर आप और क्वेश्चन आएंगे तो हम लोग इसका रिव्यू करते रहेंगे। आने वाले हर एक नए वीडियोज़ के लिए आप लोग चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। और दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट के सेक्शन में ज़रूर बताना। मैं मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, अपना ख्याल रखिए, thank you दोस्तों।